दोस्तों आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि टेस्टिंग इंटरलॉक कैसे हटाया जाता है। जब आपके MPD नोज़लों पर टेस्टिंग इंटरलॉक लग जाता है तो हम उसको रिमूव कैसे करते हैं, हमें कैसे पता चलता है कि टेस्टिंग इंटरलॉक लग चुका है। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पे आप देखिए ये जो हमारे नोज़ल शो हो रहे हैं दोनों नोज़ल, तो यहाँ पे ये रेड कलर का गोला आ गया है और इस साइड भी हमारा एक नंबर नोज़ल पर रेड कलर का गोला आ गया है। तो एक नंबर नोज़ल है जो हमारा वो डीजल का है और दो नंबर नोज़ल है जो हमारा वो पेट्रोल का है। तो अब यहाँ पे टेस्टिंग इंटरलॉक लग चुका है, इसको रिमूव करना है। तो इसको रिमूव कैसे करते हैं फ्रेंड, देखिए दोस्तों सबसे पहले रिमूव करने के लिए इस पर हम क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे जैसे ही हमने क्लिक किया तो हमारा पंप कंट्रोल ओपन हो चुका है। देखिए अभी हमने यहाँ से क्लिक किया था तो यहाँ से हमारा पंप कंट्रोल ओपन हो गया है। अब यहाँ पे हमारा नोज़ल मशीन सिलेक्ट हो चुकी है एक नंबर, क्योंकि हमारी जो मशीन है एक नंबर पर टेस्टिंग इंटरलॉक लगा है और एक नंबर नोज़ल पर लगा है। इसके बाद हमने नोज़ल सेलेक्ट किया एक नंबर, दो नंबर। एक नंबर है जो हमारा वो डीजल का है और दो नंबर नोज़ल है जो हमारा पेट्रोल का है। तो हमारा किस पे लगा है, एक नंबर नोज़ल पे, तो हम यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे एक नंबर। इसके नीचे आएंगे सिलेक्ट टाइप, तो सिलेक्ट टाइप में हम इसको ओपन करेंगे, इसमें करेंगे वॉल्यूम, इस पर हम क्लिक कर देंगे। अब नीचे की साइड आएंगे तो इस पर लिखा है कैश, तो यहाँ पे हमें चेंज करना है कैश की जगह टेस्टिंग। तो यहाँ पे देखिए टेस्टिंग कहाँ लिखा है, यहाँ पे आप चॉइस करेंगे टेस्टिंग, ये लिखा है टेस्टिंग, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे हमारा टेस्टिंग वगैरह सब कुछ हो गया है। अब वॉल्यूम डालेंगे हम, कितने लीटर, 5 लीटर की टेस्टिंग होती है, तो हम इसमें डाल देंगे 5 लीटर। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे वॉल्यूम में हमने डाल दिया 5 लीटर, वैल्यू 5 लीटर कर दी इसकी। अब यहाँ पे एक लिखा है प्रीसेट और एक लिखा है रीसेट। तो ये जो
हमें प्रीसेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। हम इस प्रीसेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और इसको ओके करने के बाद हम चलेंगे अपनी मशीन पर। ये हमारे पास 5 लीटर का मेजर है जो कि नापतौल विभाग द्वारा सर्टिफाई होता है। इस पर सील लगाई जाती है। तो इसको अभी हम इसमें 5 लीटर की टेस्टिंग निकालेंगे। तो टेस्टिंग है जो ये मेजर का हॉल है, यहाँ तक आना चाहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। अब हमें डीजल की 5 लीटर की टेस्टिंग निकालनी है। अब मैं आपको ये भी दिखाता हूँ कि लोग बोलते हैं कि झटके मारने से पेट्रोल डीजल कम आता है। तो देखिए मैं इसमें झटके भी लगा के दिखाऊंगा आपको, कई झटके मारूंगा, आपका एक भी बूंद पेट्रोल डीजल कम नहीं होगा। देखिए मैं बार बार इसमें झटके लगा रहा हूँ, फिर भी आपका एक भी बूंद पेट्रोल डीजल कम नहीं होगा। देखिए हमारा जो डीजल है पूरा हॉल तक आएगा, ये पूरा हॉल तक डीजल आएगा। चाहे जितने झटके मारो, एक बार भी इसमें एक भी बूंद कम नहीं होता है। ये अफवाहें होती हैं लोगों की कि झटके मारने से पेट्रोल डीजल कम आता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए ये हमारा जो 5 लीटर का मेजर है, ये बिल्कुल हमने जो 5 लीटर का प्रोडक्ट निकाला है डीजल का, हमारा फिक्स 5 लीटर डीजल हमारे हॉल तक आ चुका है और ये हॉल से भी बाहर निकल चुका है। देखिए आप, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। पहले नोजल को रखते हैं हम। नोजल रखने के बाद अब देखिए फ्रेंड, जो हमारा ये मेजर है इसका जो हॉल है ये हॉल से भी बाहर निकल चुका है। देखिए ये हॉल है, इससे भी बाहर डीजल निकल चुका है। अब देखिए मैं अभी इसको आपको साइड में करके दिखाऊंगा। ये हमारा फुल हो चुका है 5 लीटर, इसको साइड में करेंगे अभी हम, ज़रा साइड में करके दिखाएंगे। तो ये जो हमारा डीजल है ये हॉल से भी बाहर निकल चुका है। देखिए अभी इसको साइड में करके दिखाते हैं, इसको साइड में कीजिए, ये हॉल से बाहर निकल चुका है डीजल। देखिए साइड में देखिए आप, यहाँ से हॉल से आया और ये टाइल्स पे चला गया। और इसमें हमने कई झटके भी मारे हैं, तो झटके मारने से कुछ नहीं होता है, पूरा प्रोडक्ट निकलता है। आपको हमने इसमें टेस्टिंग निकालना भी सिखा दिया कि कैसे टेस्टिंग निकाली जाती है। तो फ्रेंड अभी हमारी टेस्टिंग निकल चुकी है और हम आ गए अपने ऑटोमेशन सिस्टम पर। तो अभी आपने यहाँ पे देखा होगा कि जो हमारे नोजल हैं वो यहाँ पे बंद हो चुके थे। अब यहाँ से हमारा जो टेस्टिंग इंटरलॉक लगा हुआ था वो हट चुका है। तो फ्रेंड ऐसे टेस्टिंग इंटरलॉक रिमूव किया जाता है। ओके फ्रेंड, नमस्कार।